हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो दोस्तों, आज 31 अक्टूबर को आप लोगों का काफ़ी पुराना इंतजार समाप्त हुआ और 746 पदों पर जो कनिष्ठ सहायक की भर्ती आई हुई थी उसके दोनों शिफ्टों के एग्जाम पेपर भी हो चुके हैं। और आज की इस वीडियो में हम first shift के एग्जाम पेपर के सॉल्यूशन के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, ऑफिशियल आंसर की आपकी अभी तक नहीं आई हुई है, तो मेरे द्वारा ये एक आंसर की बनाई हुई है। इसमें कुछ क्वेश्चन सात से आठ क्वेश्चन में दोस्तों थोड़ा बहुत डाउट है, बाकी आपके 90 या 92 क्वेश्चन आपके बिल्कुल सही आंसर्स वाले हैं। और आप लोगों का पेपर कैसा गया दोस्तों जरूर बताइएगा। जिन लोगों ने डिटेल्स में पढ़ा हुआ था, जिन्होंने अच्छी तरीके से मेहनत की हुई थी, उनका पेपर निश्चित ही अच्छा आया होगा। खासकर जिन भी दोस्तों ने परीक्षा वाणी पढ़ी थी और जीएस के लिए जो बेसिक कॉन्सेप्ट था वह पढ़ा हुआ था, उनका पेपर अच्छा आया हुआ होगा। और लास्ट में हम बात करेंगे कितनी मेरिट इस पेपर की जा सकती है। देखिए दोस्तों, दोनों ही शिफ्टों में एग्जाम पेपर का लेवल इजी टू मॉडरेट था। तो अगर मेरे हिसाब से, अभी तक के हिसाब से अगर आप 70 प्लस स्कोर अभी कर रहे हैं या 72 प्लस स्कोर कर रहे हैं जनरल में होके, तो आप अभी सेफ जोन में हैं। अब बाकी कुछ लोग अभी कहते हैं कि मेरा 90 नंबर है या 89 नंबर है, तो उन लोगों के होते हैं, लेकिन वो बहुत कम लोग होते हैं दोस्तों ऐसे, तो आप उनको देख के डिमोटिवेट ना हो। और अगर आपके 70 या 72 प्लस नंबर है तो आप सेफ जोन में रह सकते हैं। चलिए पहले वीडियो सॉल्यूशन के बारे में बात कर लेते हैं। और इस वीडियो में आपको कोई भी प्रश्न अगर गलत लगे दोस्तों तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। पहला हमारा प्रश्न था कि शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, तो इसमें शुद्ध वाक्य हो गया, हो जाएगा दोस्तों, उसने पुरस्कार का तिरस्कार कर दिया, तो पुरस्कार लेने से मना कर दिया, यानी कि तिरस्कार कर दिया, ठीक है। जिसके पास कुछ भी ना हो उसे क्या कहते हैं? अकिंचन, अकिंचन कहते हैं। निम्न में से कौन सा शब्द देशज है? तो लोटा दोस्तों देशज शब्द है। वर्णतातीत या वर्णनातीत शब्द का अर्थ क्या होता है? वर्णन से परे, वर्णन से परे। अगला प्रश्न है, निम्न में से मिश्र वाक्य कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इसमें से मिश्र वाक्य होगा। मैंने एक घड़ी खरीदी जो बैटरी से चलती थी, जो सो, तो वहां पे मिश्र वाक्य हो जाएगा जो बैटरी से चलती थी। राका शब्द किसका पर्यायवाची है? तो रजनी का पर्यायवाची है राका, जबकि राका पति किसका पर्यायवाची होता है? चंद्रमा का। तो ये देखिए बहुत कंफ्यूजिंग सा क्वेश्चन था, तो काफी सारे लोग कंफ्यूजन में ऐसे प्रश्न गलत करके आते हैं। अगला प्रश्न, अनायास शब्द में उपसर्ग कौन सा है? तो अनुपसर्ग है दोस्तों, इसमें ऑप्शन नंबर ए अनुपसर्ग है, ठीक है। अगला आठवां प्रश्न था कि निम्न शब्दों में विशेषण कौन सा है? तो इसमें से दोस्तों मौनी हमारा क्या होगा? विशेषण होगा, ठीक है, मौनी विशेषण होगा, ऑप्शन नंबर सी। हिंदी का महाप्राण ध्वनि कौन सी है? तो ख और घ, दूसरा चौथा, ठीक है। आठ बार नौ त्योहार लोकोक्ति का अर्थ है मौज मस्ती का जीवन। जो क्रीड़ा है इसका तद्भव रूप क्या होता है? खेलना होता है। अगला प्रश्न है बारहवां, मैं जानती हूं कि राम बहुत सुंदर लड़का है, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो ये शायद दोस्तों आपका संज्ञा उपवाक्य होगा, तो एक बार आप इसे क्रॉस चेक कर लेंगे, संज्ञा उपवाक्य मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। महादेवी वर्मा कृत नीरजा किस विधा की रचना है? तो ये इनका काव्य संग्रह था क्या, नीरजा। अगला प्रश्न है, मैंने खाना, मैं खाना खाकर सो गया, इस वाक्य में खाकर किस प्रकार की क्रिया है? तो पूर्वकालिक क्रिया है दोस्तों खाकर। अगला प्रश्न है कि सरकारी कर्मचारियों के मध्य में ध्यानाकर्षण व स्पष्टीकरण हेतु सरकारी काम से व्यक्तिगत शैली में लिखे गए पत्र को क्या कहते हैं? अर्धशासकीय पत्र कहते हैं। निम्न में से कौन सा विसर्ग संधि का उदाहरण है? बहुत सरल सा प्रश्न था, तो मनः धन ताप मनस्ताप हमारा विसर्ग संधि का उदाहरण है।
अगला सत्रहवां क्वेश्चन है कि मीराबाई की भाषा मूलतः क्या थी? तो मूलतः दोस्तों इनकी भाषा राजस्थानी मानी जाती है, ठीक है, लेकिन इनकी भाषा में राजस्थानी के साथ साथ ब्रज भाषा का प्रयोग भी हमें देखने को मिलता है। तो ब्रज भाषा और राजस्थानी दोनों थी, लेकिन मूलतः पूछा गया तो राजस्थानी भाषा है। अब देखते हैं आयोग इसका आंसर क्या देता है। अगला प्रश्न दोस्तों कि पर्णकुटी का विलोम क्या होगा? तो देखिए बिल्कुल अलग सा शब्द है दोस्तों, इसका विलोम होता है क्या? प्रासाद। क्या प्रसाद? उत्क्षिप्त व्यंजन कॉमन सा क्वेश्चन था, अणो और अढ़ो, ये हमारे उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं। और अगला पूर्वी हिंदी की बोलियाँ हैं, तो अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, ये दोस्तों आपकी पूर्वी हिंदी की बोलियाँ हैं, ठीक है। और हिंदी के जो दोस्तों बीस प्रश्न आए हैं, इसमें से बारह के आसपास प्रश्न मैं आपको हिंदी की पोस्टमार्टम क्लासेस में करा चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखी थी तो आप अभी देख सकते हो, आपको बारह क्वेश्चन वहाँ पे डायरेक्टली मिल जाएँगे, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फॉर्मेट में। आगे बात करते हैं उत्तराखंड। तो उत्तराखंड दोस्तों, उत्तराखंड के पोर्शन में आज हिस्ट्री का बोलबाला था। आयोग बहुत समय से परीक्षावाणी को फॉलो कर रहा था, परीक्षावाणी से बहुत क्वेश्चन बना रहा था, लेकिन आयोग ने आज अजय रावत पकड़ ली और अजय रावत से अच्छे खासे प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है। कुछ कुछ प्रश्न तो आपको अजय रावत जी की किताब में भी नहीं मिलेंगे। जैसे ये प्रश्न है कि ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल मार्ग का निर्माण योजना किसने बनाई थी? तो ये योजना बनाई थी दोस्तों मेरे ख्याल से जे एम क्ले, ठीक है। देखिए बिशप हेबर होगा नहीं, गार्डनर होगा नहीं, ठीक है। विलियम म्योर की भी संभावनाएँ बहुत कम है क्योंकि वो अठारह सौ इकहत्तर के आसपास में थे, ठीक है। तो जे एम क्ले इसका राइट आंसर आपका होना चाहिए, ठीक है। जिन लोगों ने भी हिस्ट्री का कोर्स लिया हुआ था उनको निश्चित ही फायदा मिल रहा होगा उत्तराखंड वाले में, अगर किसी ने पढ़ा होगा तो। अगला प्रश्न देखिए, उत्तराखंड से किस व्यक्ति ने दांडी मार्च में भाग लिया था? तो आप सभी लोगों को पता है तीन व्यक्तियों ने लिया था, जिसमें कौन? ज्योतिराम कांडपाल जी भी थे। तो बहुत सरल सा प्रश्न था, हर किताब में है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने भूमि कहाँ खरीदी थी? देखिए दोस्तों अठारह सौ बारह में आपको पता है कि अंग्रेज हमारा सबसे पहले देहरादून पे उनका अधिकार हुआ, तो देहरादून के आसपास ही वो खरीदेंगे, क्योंकि पूरे उत्तराखंड में तो उनका अधिकार भी अठारह सौ पंद्रह के आसपास में होता है। तो कहां पे खरीदी? मसूरी में खरीदी थी। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो कॉमन सेंस के क्वेश्चन थे, सरल क्वेश्चन थे, इसका कॉन्सेप्ट अच्छा होगा वो कर लेगा। बाकी दोस्तों दस से पंद्रह प्रश्न मैं कहता हूं कि बहुत अच्छे लेवल के थे, मतलब बहुत अच्छे लेवल के प्रश्न थे, दस से पंद्रह या पंद्रह से बीस क्वेश्चन। और निश्चित ही अगर किसी ने सही किया हुआ है तो किसी ने गलत भी किया हुआ होगा। दानपुरिया बोली, देखिए दानपुर तो दोस्तों आयोग का फेवरेट है, कहाँ? बागेश्वर, ठीक है। कभी बागना, कभी आपका धौलीनाग मंदिर पूछ लेता है, कभी भद्रकाली मंदिर पूछ लेता है, कभी दानपुर घाटी पूछ लेता था। आज दानपुरिया बोली पूछ ली है बागेश्वर, यानी कि एग्जामिनर जो पेपर सेट कर रहा है उसमें कोई बागेश्वर का भी बैठा हुआ है, ठीक है। बैला डीला खान प्रसिद्ध है, सभी ने पढ़ा होगा, लौह अयस्क के लिए खान प्रसिद्ध मानी जाती है। कुमाऊं कविस्तरी का मुख्यालय अल्मोड़ा से नैनीताल कब स्थानांतरित किया गया? बेसिक सा क्वेश्चन है, अठारह सौ चौवन पचपन बहुत बार बताया हुआ था, तो उपयुक्त में से कोई नहीं। बंगाल में पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो गोपाल बंगाल में पाल वंश के संस्थापक था। अगला प्रश्न था दोस्तों, यदि मालती रोहन की माता है, मालती जो है रोहन की माता है, समीर अजीत का पिता है, समीर जो है वह अजीत का पिता है, अजीत रोहन और दीपू का भाई है, रोहन अजीत और दीपू ये तीनों भाई भाई हैं, तो कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए समीर तीनों बच्चों का पिता है तो ये पिता हो जाएगा समीर, और ये माता हो जाएंगे, ठीक है, ये फादर ये मदर, ठीक है। तो पिता समीर है, बिल्कुल सही है। मालती दीपू की माता है, मालती जो है दीपू की भी माता होगी, बिल्कुल ये भी सही है। समीर मालती का मालती का पति है, तो समीर जो है मालती का पति है, बिल्कुल सही है। तो कौन सा सही नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सुमेलित नहीं है, क्योंकि अजीत मालती की पुत्री नहीं होगा, पुत्र होगा। अगला प्रश्न देखिए, बहुत खतरनाक ये प्रश्न मैं कहूंगा, एक सितंबर दो सितंबर, अगर किसी को आता भी होगा ना वो भी घूम जाएगा कि यार एक था दो था, ठीक है। तो राष्ट्रीय प्रशासनिक प्रशिक्षण अकादमी मसूरी की स्थापना एक सितंबर उन्नीस सौ उनसठ, बिल्कुल सही आंसर है एक सितंबर उन्नीस सौ उनसठ।
निम्न में से कौन सा कथन ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट कार्टोसेट थ्री के संबंध में गलत है दोस्तों? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यह कार्टोसेट श्रृंखला का दूसरा उपग्रह, यह गलत है, यह नवा उपग्रह था, ठीक है। जबकि तीसरी पीढ़ी का उपग्रह ध्रुवीय उपग्रह है और श्री हरिकोटा से प्रक्षेपित किया गया है। अगला प्रश्न दोस्तों देखिए, अजय रावत जी की किताब में जो कृषि वाला चैप्टर है, चाय वाला, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। अठारह ईस्वी में पौड़ी व गडोलिया में चाय बागानों की स्थापना किसने की थी? कैप्टन हडलस्टन ने करी थी। आंसर सही हो जाएगा। अगला बत्तीसवां प्रश्न है कि ग्रिड में प्रश्न चिन्ह के आए स्थान पे क्या होगा? तो सबको दोस्तों मल्टीप्लाई कर देना था आपको नाइन ट्वेल्व थर्टीन, चौदह सौ चार, तीन दो पाँच, तीन दो तीन दुना छह पंचे तीस। ऐसे ही सेवन नाइन और एट को अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका फाइव हंड्रेड फोर आएगा, तो एट यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा की स्थापना पी सी जोशी जी ने करी थी। महात्मा गांधी जी ने ब्रिटिश नमक कानून की अवहेलना कब की थी? तो 1930 में। दोस्तों मैंने आपको जीएस की भले ही बहुत कम क्लासें दी हुई हों, लेकिन आज के पेपर में जीएस की वो जो सात या आठ हमने मैराथन क्लासेस करी हुई थी, उन्हीं मैराथन क्लास में से पाँच से छह प्रश्न थे, जिसमें से एक प्रश्न हमारा ये भी था, ठीक है। अगला प्रश्न है, उत्तरांचल सरकार ने बेरोजगार शिक्षित युवाओं में उद्यमिता विकास के लिए वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना कब शुरू करी? सबको बताया वीर चंद्र पर्यटन एक जून 2002, ठीक है। बहुत बार प्रश्न पूछा गया था, हर बार मैंने आपको बताया भी। अगला प्रश्न ये अच्छा प्रश्न था कंप्यूटर का कि वह मेमोरी जिसमें डाटा को पराबैंगनी प्रकाश से मिटाया या नष्ट किया जा सकता है, कौन सी मेमोरी कहलाती है? तो ईपी रोम, ठीक है, erasable programmable read only memory. जब न्यायालय को लगता है कि कोई व्यक्ति ऐसे पद पर नियुक्त हो गया है जिस पर उसका कानूनी हक नहीं है, तब न्यायालय उसे पद पर कार्य करने से रोक देता है। किसके तहत दोस्तों? अधिकार प्रच्छा के तहत, ठीक है। तो पाँच प्रकार की रिट जारी होती है आर्टिकल 32 के तहत, वही अधिकार प्रच्छा। चंद राजवंश के शासनकाल में सिरतान किस प्रकार का कर था? अब दोस्तों ये आपका अच्छा प्रश्न है कि सिरतान किस प्रकार का कर था। चंद राजवंश में अड़सठ कर दिए गए, वहां पे भी अजय राव जी की किताब में इसका जिक्र वैसे बहुत कम है, लेकिन सिरतान आई थिंक दोस्तों नगद और अनाज संबंधी कर जरूर था। तो अनाज संबंधी दोस्तों था ही था और उसके साथ में नगद भी था, तो सिरतान आपका अनाज संबंधी और नगद दोनों प्रकार का कर हो जाएगा, ठीक है। बाकी जो इसका ऑफिशियल आंसर किया आएगा तो फिर हम वहां पे बाद में देख लेंगे, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि बैजनाथ के राजवंश को कत्यूरी नाम किसने दिया? तो सबसे पहले हम दोस्तों हमेशा पढ़ते हैं, अजय रावत जी की किताब में मोटे मोटे अक्षरों में मिला हुआ है कि कार्तिकेयपुर राजवंश के लिए कत्यूरी शब्द का अबाध्य प्रयोग सबसे पहले ई एडविन टी एटकिंसन ने किया था, तो एटकिंसन इसका राइट आंसर है। और दोस्तों ये प्रश्न ऐसा नहीं है कि मैंने आपको यूट्यूब में नहीं कराए हैं, यूट्यूब में भी मैं आपको ये प्रश्न बहुत बड़ा बार करा चुका हूं। हमारी पोस्टमार्टम क्लास देखिएगा, जब मैं आपको एक्सप्लेनेशन करता था तो इस प्रकार के प्रश्न वहां पर करवाता था, तो जिसने ध्यान से पढ़ा होगा उसको निश्चित ही दोस्तों एक्सप्लेनेशन से मदद मिली होगी, ठीक है। अगला प्रश्न है, जो कुफुनी नदी है, कुफिनी नदी है या किसकी सहायक नदी है? तो देखिए कुफिनी नदी दोस्तों निकलती है ये कफनी ग्लेशियर से, और सहायक पूछा जाएगा तो इनमें से दो, या पिंडर की है या सरयू की है, ठीक है। इन दोनों में से एक की सहायक नदी है, लेकिन ज्यादा एक्यूरेट जो आंसर होगा वो शायद मेरे ख्याल से पिंडर नदी होगा, क्योंकि पिंडारी ग्लेशियर और कफनी ग्लेशियर एक दूसरे के पास में स्थित है, तो आयोग के आंसर का यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। किसी नेटवर्क के माध्यम से व्यक्ति को संदेश भेजने का माध्यम क्या है? इसमें से ईमेल ऑप्शन के अकॉर्डिंगली, भारत में श्रमिकों के रोज़गार का मुख्य क्षेत्र क्या है? तो ये भी दोस्तों थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है तो मेरे ख्याल से इसका आंसर होना चाहिए प्राथमिक क्षेत्र, ठीक है, क्योंकि प्राथमिक क्षेत्र कृषि से संबंधित था, इसलिए श्रमिकों के रोज़गार का यहाँ पे मुख्य क्षेत्र हो सकता है। लेकिन अगर रोज़गार को विकसित करने की दृष्टि से देखा जाए तो तृतीय क्षेत्र हमारा ज़्यादा विकसित है, क्योंकि तृतीय क्षेत्र में मेनली हमारा सेवा सेवा क्षेत्र आता है, ठीक है, जो कि इन सब चीज़ों के लिए जब विकसित देशों की अर्थव्यवस्था देखेंगे तो वो तृतीय क्षेत्र की ओर को ज़्यादा बढ़ावा देते हैं, ठीक है, भारत भी तृतीय क्षेत्र को ज़्यादा बढ़ावा दे रहा है, तो वहाँ पर मुझे लगता है कि ए या बी में से एक हो सकता है इसमें से, तो आयोग के आंसर का वेट यहाँ पे करना पड़ेगा, आप लोग भी अपने कमेंट बता सकते हैं। अगला प्रश्न निम्न में प्रमुख शब्द ढाकर किससे संबंधित है? तो ढाकर का संबंध था दोस्तों व्यापार यात्रा से, किससे? व्यापार यात्रा से। बोला दीजिए किताब में एक क्वेश्चन है। कौन सी पुस्तक बैरिस्टर मुकुंदीलाल जी की नहीं है दोस्तों? तो गढ़वाली चित्रशैली एक सर्वेक्षण पुस्तक बैरिस्टर मुकुंदीलाल जी की नहीं है। Some Garhwal painting, some notes for Maularam और गढ़वाल स्कूल ऑफ़ पेंटिंग पुस्तक बैरिस्टर मुकुंदीलाल जी की है। अगला प्रश्न है, दक्षिणी अमेरिकी राष्ट्रों में से निम्न में से कौन सा सदस्य ओपेक का नहीं है? तो वेनेजुएला दोस्तों ओपेक का सदस्य नहीं है। निम्नलिखित में से पर्यावरण की सुरक्षा का उल्लेख भारतीय संविधान में किस भाग में किया गया है? तो समवर्ती सूची में दोस्तों पर्यावरण के बारे में बताया गया है। रेगुर मृदा दोस्तों, रेगुर मिट्टी वैसे मेनली मेरे हमारी काली, जो कपास के लिए फ़ेमस मानी जाती है, काली मिट्टी के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों कपास, ज्वार और गन्ना तीनों ही इसका आंसर होना चाहिए, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए उन्नीस सौ बासठ वाला दोस्तों अच्छा प्रश्न है कि नरेंद्र महाविद्यालय टिहरी गढ़वाल की स्थापना किसने करी थी? तो कमलेंदुमती शाह ने नरेंद्र महाविद्यालय टिहरी गढ़वाल की स्थापना की थी, ठीक है। एक्यूरेटली मेरे ख्याल से ये कमलेंदुमती शाह है दोस्तों, किताब में आपको ये प्रश्न मिल जाएगा। अगर कमलेंदुमती शाह नहीं होगा तो शायद मंगला देवी उपाध्याय हो सकता है, लेकिन ज्यादातर चांस कमलेंदुमती शाह के आपके होने चाहिए। अगला प्रश्न ये सबको आता होगा कि उन्नीस सौ छियासठ में वंदे मातरम का कुमाऊनी भाषा में अनुवाद किसने किया था? तो हरिराम त्रिपाठी जी ने किया था। अगला प्रश्न, भारतीय जनगणना दो हजार ग्यारह के अनुसार सर्वाधिक दस की वृद्धि दर उधम सिंह नगर की। कल जो मैंने आपको हंड्रेड नंबर के क्वेश्चन दिए थे, मैंने कहा था जनसंख्या से एक प्रश्न आएगा, पढ़ के जाना, ठीक है। श्रृंगकंठ दर्रा बहुत बार बताया हुआ है, उत्तर उत्तर काशी और हिमाचल प्रदेश के बीच में श्रृंखंड दर्रा है, बेसिक सा क्वेश्चन था, हर किताब में मिल जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, ये भी अच्छा प्रश्न है, देखिए कि पवार शासनकाल में उल्लेखित गढ़ राजवंश काव्य के अनुसार निम्न में से कौन सा पद मंत्रिमंडल में शामिल नहीं था? तो सदर पद यहाँ पे मंत्रिमंडल में शामिल नहीं था, जबकि बख्शी प्रज्ञाधिकारी होता था, दीवान उसके अधीन काम करता था, और मुख्तार क्या होता था, सैन्याधिकारी होता था। सदर इसका आंसर हो जाएगा। कौन सा क्षेत्र जैव विविधता समृद्ध क्षेत्र है? तो महासागरीय क्षेत्र दोस्तों हमारा जैव विविधता समृद्ध क्षेत्र के अंतर्गत आता है। राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न दोस्तों पचपनवा क्वेश्चन है कि दिए गए रेखा चित्र में त्रिभुजों की संख्या क्या होगी, ठीक है। तो इसमें भी दोस्तों थोड़ा सा डाउट लग रहा है, ठीक है। तो या तो इसका आंसर आयोग 21 देगा या फिर देगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो कहीं कहीं अगर आप इसको देखेंगे तो किसी किसी को 19 भी लग रहे होंगे, तीन यहाँ पे बन रहे हैं, तीन यहाँ पे बन रहे हैं, फिर तीन यहाँ पे बन रहे हैं, नौ तो ये हो जा रहे हैं, ठीक है, फिर एक एक ये बन रहा है, दस ग्यारह बारह तेरह, ठीक है, फिर एक यहाँ पे अलग से बनता है चौदह, फिर एक पंद्रह, फिर एक पूरा बन रहा है सोलह, फिर एक पूरा बन रहा है सत्रह। तो देखना पड़ेगा आयोग इसका आंसर क्या देता है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में भी इसका आंसर बता सकते हैं। जो प्रयाग प्रशस्ति किस भाषा में लिखी गई है, ठीक है, तो प्रयाग प्रशस्ति दोस्तों जो आपकी रचना है ये संस्कृत भाषा में लिखी गई है, ठीक है, संस्कृत या संस्कृत या फिर पाली, सॉरी प्राकृत भी हो सकता है, ठीक है। तो एक बार आप इसको भी चेक कर लीजिएगा, संस्कृत या प्राकृत में से एक यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा।
अगला प्रश्न है, बुद्ध की प्रतिमा की पीठ पर तिब्बती भाषा में लिखे किस स्थल की प्रतिमा पर मिला है, ठीक है? तो मोरध्वज तो हरिद्वार के आसपास में दोस्तों ये मिला था तो ऑप्शन में I think Mordhwaj इसका आंसर होना चाहिए कि बुद्ध की प्रतिमा की पीठ पर तिब्बती भाषा के लेख किस स्थल की प्रतिमा पर मिले हैं, मोरध्वज, ठीक है? तो शायद हरिद्वार के ही आसपास में इनका ये मिला था, ठीक है? अगला है, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक आईबीआरडी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो विश्व बैंक के नाम से, वर्ल्ड बैंक के नाम से इसे जाना जाता है। कौन सा स्रोत गढ़वाल के क्षेत्र में जानकारी देता है? तो सभी स्रोत हैं दोस्तों उपयुक्त, सभी कोल किरात वाला जब भी मैं आपको बता था वहां पर भी बता था वायु पुराण, वन पर्व, स्कंद पुराण, केदारखंड के बारे में, ठीक है। गढ़वाल चित्रकला पर किस शैली का विशेष प्रभाव पड़ा है? तो कांगड़ा चित्रकला का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा हुआ है। डायरेक्टली किताब में मिल जाएगा, या घनश्याम जोशी जी की किताब में है या बलौंदी जी की किताब में है, ठीक है। पहला वेब ब्राउजर कौन सा था, ठीक है? तो पहला वेब ब्राउजर था दोस्तों डब्ल्यू डब्ल्यू वर्ल्ड वाइड वेब। उन्नीस अठारह सौ पचास में लंदन मिशनरी सोसाइटी की स्थापना अल्मोड़ा में किसने करी थी? तो पादरी रेवरेंड। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने कंफ्यूजन हो गया, बहुत सारे लोग पढ़ के गए थे बडन, तो बडन उनको ऑप्शन में ही नहीं मिला, वो कंफ्यूज हो गए, ठीक है। तो पादरी रेवरेंड बडन इनका पूरा नाम था। लंदन मिशनरी सोसाइटी, जब आप भारतीय पुनर्जागरण का जनक पढ़ते हैं अजय रावत जी की किताब में, तो उसमें पहला ही लाइन है कि अठारह सौ पचास में अल्मोड़ा में लंदन मिशनरी सोसाइटी की स्थापना करता है कौन? मिस्टर बडन। तो बडन, पादरी रेवरेंड बडन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत सारे लोग इसमें कंफ्यूज हुए थे किस वंश के शासन काल में अवनति राज्य मगध साम्राज्य का हिस्सा बन गया था, तो शिशुनाग वंश के कार्यकाल में, ठीक है, शिशुनाग होगा। तो तेईस सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्र पर उत्तराखंड का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान सभी को पता है। मुद्रास्फीति में धन का वितरण क्या होता है? आसमान हो जाता है, ये भी सबको ही पता है। सयाना या खुमड़ी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, बार बार बताया भी था। तो जौनसारी जनजाति में जो पंचायत थी उसको खुमड़ी कहते थे और उसके हेड को सयाना कहा जाता है जौनसारी में। श्रीनगर गढ़वाल में सामासाही बागान तो श्यामसा ने बनाया था, सबको पता ही होगा, सामासाही श्यामसा, ठीक है। 2019 का फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार उत्तराखंड के किस नर्स को दिया गया? तो यहाँ पे दोस्तों सुनीता रावत गोयल को यह पुरस्कार दिया गया था। और दोस्तों ये क्वेश्चन मैं आपको कर, जो करंट अफेयर्स वाली वीडियो थे वहां पे भी करा चुका हूं, ठीक है। कोंकण रेलवे निम्न में से किन राज्यों से होकर गुजरता है? तो आई थिंक इसका आंसर होने का है महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक और केरल। तो इन चार राज्यों से होता था, ठीक है। तो एनसीईआरटी में शायद दिया हुआ है महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तो बी होना चाहिए इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन का अस्तित्व में आया तो 1995 में, ठीक है। और उत्तराखंड के भी दोस्तों सारे क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, अगर आप अभी भी पुरानी पोस्टमार्टम क्लासेज आप हमारी देख लो, मैराथन क्लासेस देख लो, जो मैंने हिस्ट्री के लेक्चर्स दिए हुए हैं वो देख लो, तो आपको वहां से बहुत सारी वीडियोज यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो आगे जिनका भी एग्जाम है तो अभी से कह रहा हूँ दोस्तों देख के जाना, और वीडियो भी वीडियो वाला एग्जाम इससे भी हार्ड आएगा, ठीक है। यदि बीते हुए कल से पहले का दिन शनिवार था तो आगामी कल के बाद सप्ताह का कौन सा दिन होगा? तो ये बुधवार होगा, ठीक है। कौन सा होगा? बुधवार होगा। अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन कहां से किया गया? बुद्धिवल्लभ पंत जी के द्वारा अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, आयातक निर्यातक कोड आईसी को ऑनलाइन सरलीकृत व्यवस्था में कब शुरू किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों होगा वो होगा शायद 2017, ठीक है। तो एक बार आप इसे भी क्रॉस चेक कर लीजिएगा, आयातक निर्यातक कोड, ठीक है। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति चार किलोमीटर ठीक उत्तर में जाता है और फिर छह किलोमीटर पूर्व में जाता है, उत्तर में गया छह किलोमीटर पूर्व में गया, फिर चार किलोमीटर उत्तर में जाता है, तो अपने प्रस्थान स्थल से कितना दूर है? तो चौदह किलोमीटर की दूरी पर हो जाएगा, चार छह दस और चार चौदह, ठीक है। श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या होगा? तो दोस्तों पेयर इसमें बनना है छह बारह और अठारह का, आप देख सकते हैं दो में छह जोड़ेंगे आठ, आठ में छह जोड़ेंगे चौदह, चौदह में बारह जोड़ेंगे बाईस, छब्बीस, छब्बीस में बारह जोड़ेंगे अड़तीस, अड़तीस में आप फिर अठारह जोड़ेंगे छप्पन और छप्पन में अठारह जोड़ेंगे तो चौहत्तर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस संविधान संशोधन के द्वारा शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 मौलिक अधिकार में जोड़ा गया था? छियासवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा। डोकरियानी हिमनद स्थित है तो उत्तरकाशी में स्थित है तो कौन सी नदी तंत्र से होगा? भागीरथी बेसिन से संबंधित होगा। एक पंक्ति में सुरेश दाएँ से पंद्रहवां और बाएँ से सोलहवां है तो व्यक्ति और शामिल किए जाएँ तो कितने व्यक्ति और शामिल किए जाएँ कि उस पंक्ति में कुल पचास लोग हो जाएँ? तो पचास लोग होने चाहिए, पंद्रहवां और सोलहवां किसका स्थान है? ये सुरेश का है। तो सुरेश पंद्रह और सोलह कितने हो जाए दोस्तों? पंद्रह और सोलह आपके हो गए इक्कीस, ठीक है। और इकतीस इकतीस में से सुरेश एक ही बंदा है तो हो जाएँगे तीस, तो पचास में से तीस माइनस करेंगे तो बीस आपका इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन एक पर्वतारोही है? तो, तो त्रिलोक सिंह बसेड़ा जी एक पर्वतारोही हैं जो कि फुटबॉलर हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है रीजनिंग का, तो फाइव इंटू फोर फिफ्टीन आ रहा है तो पंचों को बीस में से पाँच घटाएँगे पंद्रह, आठ सत्ता छप्पन में से सात घटाएँगे उनचास, छह पंचे तीस में से छह घटाएँगे चौबीस, तो आठ को बत्तीस में से आठ घटाएँगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों? चौबीस आपका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस टिहरी नरेश ने पृथक उत्तराखंड राज्य के लिए आंदोलन छेड़ा था? तो मानवेंद्र शाह इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उत्तराखंड में कौन एक वाद्य यंत्र नहीं है? तो तुग्याल दोस्तों वाद्य यंत्र नहीं है। अगला प्रश्न है कि बैटन द्वारा नवी भूमि व्यवस्था कब शुरू की गई थी? तो अठारह दोस्तों इसका राइट आंसर है, ठीक है। बैठन का भूमि बंदोबस्त जो कि वैज्ञानिक तरीके से किया गया था अठारह में, इसे सन अस्सी का बंदोबस्त भी कहते हैं। तो लेकिन आयोग ने अठारह ऑप्शन में नहीं दिया, उस अठारह सौ साठ जो करीबी ऑप्शन है वह अठारह सौ साठ आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड सरकार ने दिसंबर 2016 में निम्न में से किस क्षेत्र को ओबीसी क्षेत्र घोषित नहीं किया है, ठीक है। तो ये दोस्तों थोड़ा सा करंट का क्वेश्चन था 2016 के आधार पे, तो आई थिंक इसका आंसर टिहरी गढ़वाल, ये गंगार क्षेत्र तो किया गया था, राठ क्षेत्र भी किया गया था, तो पैनखंडा या हरिद्वार में से एक इसका आंसर होना चाहिए। अगला प्रश्न है, निम्न में से बद्रीदत्त पांडे किस क्षेत्र से लोकसभा सदस्य चुने गए थे? तो देखिए दोस्तों किताबों में यह दिया गया है कि 1955 में चुने गए थे। व्यक्तित्व वाले पोर्शन में मैंने आपको कराया बद्रीदत्त जो पांडे जी है 1955 में लोकसभा सदस्य चुने गए, लेकिन कहां से चुने गए ये नहीं पता। तो 1955 के हमारे दो ऑप्शन है, चंपावत और अल्मोड़ा। तो चंपावत दोस्तों हमारा उस टाइम पे जिला बना नहीं था, तो उस टाइम पे आपका क्या होना चाहिए, अल्मोड़ा आंसर होना चाहिए आई थिंक, ठीक है, अल्मोड़ा उन्नीस सौ पचपन। बेराइट्स खनिज कहाँ पाए जाते हैं? तो देहरादून में बेराइट्स खनिज पाए जाते हैं। बीस मिनट में घड़ी की सुई, तो रीजनिंग की दोस्तों एक क्लास दी थी घड़ी वाली, वहां से ही प्रश्न बन गया। देखिए बीस मिनट में घड़ी की सुई कितने अंश पर घूमती है, एक मिनट में कितने डिग्री का कोण बनाती है, वन बाई टू का बनाती है, तो बीस गुणा एक बट्टा दो हो जाएगा दस डिग्री, ठीक है, दस डिग्री आंसर। चंपावत तहसील को पिथौरागढ़ जनपद में कब शामिल किया गया? तो आई थिंक दोस्तों इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, तेरह मई उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है। तो लेकिन ए भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि चंपावत तहसील को पिथौरागढ़ जनपद में शामिल करने की बात कर रहा है, तो हो सकता है मेरे हिसाब से जहां तक मेरे को थोड़ा सा याद आ रहा है तेरह मई उन्नीस सौ बहत्तर इसका राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है, वरना आप कोर्स में देख लीजिएगा, मैंने आपको कराया हुआ भी है क्वेश्चन, ठीक है। अगला प्रश्न है, यदि एक विशेष रूप से एक्सरसाइज को ये लिखा जाता है थ्री नाइन थ्री सेवन ये तथा बैंड को ये लिखा जाता है, तो दोस्तों ये क्वेश्चन ऐसा था कि ई को जैसे तीन लिखा गया है, एक्स को नौ लिखा गया है, ई को फिर तीन लिखा गया है, ई को तीन लिखा गया है, एस को छह लिखा गया है, तो ऐसे साइंस को क्या लिखा जाएगा पूछा गया था। तो यहाँ पे इसके सीक्वेंस के अनुसार यहाँ से निकालना था, तो साइंस को लिखा जाएगा six one two three four one three, B answer हो जाएगा। निम्न में से लवण रहित झील कौन सी है?
तो आई थिंक दोस्तों इसका आंसर आपका वॉन झील होना चाहिए, ठीक है। तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा वॉन झील, ठीक है। ग्राम पंचायतों की शक्तियाँ भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है, ठीक है। तो ग्राम पंचायत की शक्तियों के बारे में दोस्तों जीएच में बताया गया है, आर्टिकल जीएच दो सौ तैंतालीस जीएच। हॉर्नबिल फेस्टिवल का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? तो नागालैंड में इसका आयोजन किया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव किसे नियुक्त किया जाता है? तो सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा द्वारा हमारा संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव नियुक्त किया जाता है। कुमाऊं और गढ़वाल दो पृथक ज़िले कब बनाए गए? रिपीटेड क्वेश्चन है, पहले भी आ चुका है एग्ज़ाम में अठारह में। कल भी, कल की ही क्लास में मैंने आपको ये क्वेश्चन करा रखा था, ठीक है। मराठा साम्राज्य का प्रथम पेशवा कौन था? तो बालाजी विश्वनाथ, मराठा साम्राज्य का प्रथम पेशवा था बालाजी विश्वनाथ, ठीक है। उत्तराखंड में सर्वाधिक वृक्ष प्रजाति तो चीड़ प्रजाति के सर्वाधिक वृक्ष यहाँ पे पाए जाते हैं। अगला है कि बेसबॉल की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बेसबॉल की टीम में दोस्तों आपके नौ नौ खिलाड़ी होते हैं। भारतीय निर्वाचन आयोग के पास प्रशासनिक शक्ति भी है, अर्धन्यायिक शक्ति भी है, परामर्श शक्ति भी है, तो आपका हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न इनमें से कौन सी उत्तराखंड राज्य विधानसभा सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है? तो नानकमत्ता और चक्राता बहुत बार बताया हुआ है, तो नानकमत्ता हो जाएगा। फलक से बने औज़ार संबंधित है किससे? मध्य पुरा पाषाण काल से। तो ये दोस्तों आपके हंड्रेड क्वेश्चन थे। हंड्रेड में से सारे क्वेश्चन दोस्तों सरल नहीं थे। हंड्रेड में से आपके करीबन करीब ट्वेंटी क्वेश्चन ऐसे थे जो बहुत अच्छे लेवल के थे। जिसने बहुत डीप पढ़ा होगा वही ये ट्वेंटी क्वेश्चन। और ये ट्वेंटी क्वेश्चन का भी ऐसा था कि जब आपने पढ़ा हुआ तो है लेकिन कंफ्यूजिंग क्वेश्चन थे, तो आप लोगों का स्कोर मैं अभी भी कह रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि सात सौ छियालीस पोस्ट हैं तो चार या पाँच गुना आपके ज़्यादा सिलेक्टेड होंगे। टोटल अट्ठाईस सौ के आसपास या पच्चीस सौ के आसपास सीटों पे रिज़ल्ट आएगा। तो वहाँ पे सेवेंटी प्लस अगर आपका स्कोर है तो अभी के हिसाब से सेफ़ स्कोर है, जब तक आंसर की नहीं आ जाती है। जैसे ही आंसर की आ जाएगी तो फिर आपको वहाँ पे ऑफिशियली आंसर की भी बता दी जाएगी। तो ये फ़र्स्ट शिफ्ट का पेपर दोस्तों आपका सॉल्व हो गया। तो कुछ कुछ क्वेश्चन यहाँ पे कंफ्यूजिंग वाले थे, तो इसके आंसर अगर आप लोगों का आते होंगे तो आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी एक क्वेश्चन शायद मैंने आपको यहाँ पे जो पूछा हुआ था, ठीक है, भाषा वाला कोई क्वेश्चन पूछा गया था ना, तो उसका आंसर शायद संस्कृत होगा, ठीक है। हाँ, प्रयाग प्रशस्ति किस भाषा में लिखी गई है, तो इसका राइट आंसर शायद संस्कृत होगा। बाकी जो भी क्वेश्चन है, अगर किसी क्वेश्चन का आंसर आपको गलत लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में ही बता सकते हैं। और पेपर दोस्तों आपका कैसा गया ये भी आप जरूर बताइएगा, आपके मार्क्स कितने तक आने की संभावनाएँ हैं ये भी बताइएगा। सेकंड शिफ्ट का पेपर मैं थोड़ी देर में ही सॉल्व करके डाल दूँगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you, thanks for watching video, see you next time. धन्यवाद आप सभी लोगों का।